नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका PilibhitJunction से बहुत-बहुत स्वागत है। PilibhitJunction पर एक Overall View और एक छोटा सा अपडेट, जो कार्य यहाँ पर रह गए या क्या कुछ कार्य बाकी रह गए हैं स्टेशन के ऊपर जो प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ पर या पैदल पुल जो है उसको हम इस वीडियो में कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये PilibhitJunction के जो सिविल वर्क हैं यानी स्टेशन के ऊपर के अब जो कार्य हैं उन पर मेरा ये लास्ट वीडियो होगा अपने चैनल पर। इसके बाद जब PilibhitJunction से बीसलपुर की दिशा में सीआरएस इंस्पेक्शन या जब आगे माला की तरफ ट्रैक पड़ेगा उसको हम कवर करेंगे। लेकिन PilibhitJunction जो हमारा मुख्य जंक्शन और प्लेटफॉर्म्स हैं यहाँ पर जो सिविल वर्क रह गए तो एक Overall View, ये वीडियो जिस दिन सीआरएस इंस्पेक्शन हुआ था उस दिन हमने शूट किया है। तो यहाँ पर ये जो टर्मिनेटेड लाइंस बनाई गई हैं दोनों दिशाओं में, एक बरेली की दिशा में जिधर ये व्यू आप देख रहे हैं और दूसरी दिशा में भी हम आपको दिखाएँगे जिधर टनकपुर के पुराने प्लेटफॉर्म्स हुआ करते थे और TRAINS चला करती थी। यहाँ पर किस प्रकार से स्थिति अब ओवरऑल बन करके आई है। जंक्शन कंप्लीट हो जाने के बाद रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य सारा कंप्लीट हो गया, टनकपुर तक पूरा ही सेक्शन अब इलेक्ट्रीफाइड हो गया है और आपको अब पीलीभीत होकर के जो टनकपुर से TRAINS आएंगी या यहाँ से जो TRAINS चलेंगी वो देश के किसी भी कोने में इलेक्ट्रीफाइड रूट पर जा सकेंगी। एक और नई बिल्डिंग यहाँ पर निर्माण हो रहा है जो बन के अब लगभग कंप्लीट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं नया कंस्ट्रक्शन हुआ है ये पूरा बिल्डिंग का, जो कि अब लाल और सफ़ेद कलर में पेंट हो गई है, बहुत ही खूबसूरत लग रही है। और इसमें देखना होगा कि किस काम में किस पर्पस में ये यूज़ में आएगी। फ़िलहाल अभी जो जंक्शन है ओवरऑल गोले देखिए सर्कल्स बने हुए हैं और कोरोना के केसेस फिर से बहुत तेज़ी के साथ फैल रहे हैं, तो आप भी सावधान रहें, सतर्क रहें, ऐसा ना हो कि कहीं फिर से लॉकडाउन लगाना पड़, पड़ जाए सरकार को, तो सावधानी बरतिए, मास्क पहने रहिए, अपने हाथों को सैनिटाइज़ करिए और डस्टबिन्स जो ये लगे हैं कुछ भी आप कूड़ा फेंकते हैं तो इसमें ही डालें, इसको ही प्रयोग करें, स्वच्छता अपनाए रखें और कोरोना से बचें। कोरोना महामारी को हराना है। तो ये जो ट्रैक है अब हम दूसरी दिशा में आ गए हैं। साइड में जो टर्मिनेटेड प्लेटफॉर्म्स यहाँ पर जो तैयार किए गए हैं, हो सकता है इनको लोको पार्किंग के लिए यहाँ पर यूज़ किया जाए, चूँकि इलेक्ट्रीफाइड है तो हो सकता है यहाँ से मेमू TRAINS भी भविष्य में अगर यहाँ से चलाई जाएँ टनकपुर के लिए तो उसमें हो सकता है इन ट्रैक्स को यूज़ किया जाए। फ़िलहाल इन पर अभी कोई प्लेटफॉर्म नंबर क्रमांक अंकित नहीं है, जो टर्मिनेटेड दोनों ही तरफ के प्लेटफॉर्म्स हैं, तो यही संभावना है कि इनको लोगों की पार्किंग के लिए या कुछ कोचेस की पार्किंग के लिए या इमरजेंसी जो हमारी TRAINS होती हैं तीन चार डब्बे की रिलीफ वैन, जिनको हम कहते हैं रिलीफ ट्रेन, राहत पहुंचाती हैं जो, उनको हो सकता है यहाँ पर जंक्शन पर पार्क करें।
या कोई एक्स्ट्रा लोकोज जो होते हैं स्टैंड बाई में रखे जाते हैं, उसके लिए ये जो ट्रैक आप देख रहे हैं जो PilibhitJunction पर दोनों ही दिशाओं में तैयार किए गए हैं बिल्डिंग के, मुख्य बिल्डिंग के, ये टनकपुर की दिशा है सामने और पूर्व में जहाँ से वीडियो की शुरुआत की थी उधर बरेली की दिशा हो जाएगी, वहाँ पर भी लोको रिवर्स करने के लिए कैंची बनाई गई है। तो ये जो ट्रैक्स दो तरफ बनाए गए हैं और इधर के किसी भी प्लेटफॉर्म पर अभी आप देख रहे हैं कोई अंक इस प्लेटफॉर्म का कोई नंबर नहीं दिया है। साइड के ये जो ट्रैक हैं तो यही संभावना है कि इनको अदर पर्पस में इन ट्रैक्स को यूज़ किया जाए रेलवे द्वारा। और काफ़ी सारा यहाँ पर स्पेस है साइड में, भविष्य में अगर आप चाहें तो और यहाँ पर पार्किंग के लिए ट्रैक्स को डाल सकते हैं। फ़िलहाल काफ़ी सारे ट्रैक्स यहाँ पर पड़ गए हैं PilibhitJunction पर। आमान परिवर्तन के बाद काफ़ी जगह निकल करके आ गई है। तो Overall View आप एक देखिए जंक्शन का कि फ़िलहाल अभी यात्रियों की संख्या बहुत सीमित नज़र आ रही है, सन्नाटा पसरा हुआ है और धीरे-धीरे जो यात्री गाड़ियां हैं एक्सप्रेस TRAINS के रूप में अभी फ़िलहाल आना शुरू हो गई हैं ट्रैक पर। और उम्मीद की जा रही है कि PilibhitJunction से और हमारे जो टनकपुर है वहाँ से मथुरा के लिए भी ट्रेन की डिमांड हो रही है और उम्मीद की जा रही है कि पूर्णागिरी का जो मेला है जब तक शुरू होगा तो कुछ रेलगाड़ियाँ भी बढ़ेंगी और भीड़ जो है वापस धीरे-धीरे जो यात्रियों की संख्या है उनका नंबर बढ़ेगा। देखिए अभी जनशताब्दी के आने का समय हो रहा है और बहुत सीमित संख्या में देखिए यात्री जो हैं सामने से आते आपको नज़र आ रहे होंगे। और जो बेंचेस वगैरह हैं देखिए काफ़ी धूल पड़ी हुई है इस समय, कोई साफ़ सफाई विशेष यहाँ पर बेंचेस पर नहीं हो पा रही क्योंकि कोई बैठ नहीं रहा है। वेंडर्स जितने भी हैं दुकानें, अ, बंद पड़ी हैं, हालांकि अब इनको खोलने का आदेश आ चुका है PilibhitJunction पर। ये बहुत जल्द आपको खुली हुई नज़र आएंगी और जैसे जैसे TRAINS बढ़ेंगी, यात्री बढ़ेंगे, तो जो दुकानदार जिनको कोरोना में एक साल लगभग ये दुकानें बंद रहीं, इनको बहुत नुकसान हुआ होगा, तो फिर धीरे-धीरे वापस इनकी आय, इनकी आमदनी होनी शुरू होगी। देखिए पन्नियाँ भी सब फट गई हैं, ये दुकानें जितनी स्टॉल्स थीं सब कवर्ड कोरोना काल से चली आ रही हैं। तो एक Overall View पूरा PilibhitJunction का हम कर रहे हैं अपने चैनल पर और जो भी सिविल वर्क अभी रह गया है उसको हम आपको दिखाएंगे। और प्लेटफॉर्म्स से रिलेटेड वर्क, जो सिविल वर्क जितने भी हैं जंक्शन से रिलेटेड, लगभग यहाँ पर 95% पूरे हो चुके हैं, थोड़ा बहुत कार्य बाकी है। प्लेटफॉर्म नंबर 4 की तरफ पैदल पुल पर, उसका भी हम भी हम आपको वीडियो में आगे व्यू दिखाते हैं। बाकी प्लेटफॉर्म्स आप देख सकते हैं, पूरा जंक्शन अब तैयार हो चुका है रेलगाड़ियों को हैंडल करने के लिए। यहाँ पर एक रेक और खड़ा हुआ है और जैसा कयास लगाए जा रहे हैं कि जो रेक खड़ा है नीचे आपको दिख रहा है, ये पैदल पुल के ऊपर से व्यू जंक्शन का, जहाँ पर अब इलेक्ट्रीफाइड हो जाने के कारण जालियां दोनों तरफ सुरक्षा की लगाई गई हैं। और जो ये एक्सटेंड किया गया था, देखिए पहले पहले का जो वीडियो हमने किया है इस पर टाइल्स नहीं लगे थे, ये चेकर टाइल्स। अब यहाँ पर देखिए फ्लोरिंग का जो काम है, टाइल्स लगा दिए गए और दोनों तरफ सुरक्षा जाली जो होती है, क्योंकि नीचे पच्चीस हज़ार वोल्ट का करंट दौड़ रहा है, तो ये यहाँ पर जो एक्सटेंड किया गया था रैंप बना है और एक तरफ जीने बनाए गए हैं स्टेयरकेस। तो यहाँ तक आप देखिए टाइल्स लग गए हैं और जो सीढ़ी है इधर से उतरने की ये तो कंप्लीट है, इस पर टाइल्स लग गए हैं। ऊपर छत देखिए डाल दी गई है, छत पड़ चुकी है, लाइट्स लगा दी गई हैं इसमें। पहले जब हमने किया था तो इनकम्प्लीट था, लेकिन अभी इधर जो रैंप है ये आप देख सकते हैं सीमेंटेड आपको दिख रहा होगा, स्लैब वर्क हो गया है, लेकिन रैंप में अभी कार्य होना बाकी है। इसमें अभी टाइल्स लगाए जाने बाकी हैं, लाल रंग के ऐसे ही चेकर टाइल्स लगाए जाएंगे यहाँ पर। और आप देख सकते हैं रैंप भी बिल्कुल तैयार हो गया है, बस टाइल्स लगाने, फ्लोरिंग का जो काम है ये बचा है। ऊपर आप लाइट्स देख सकते हैं, एलईडी लाइट्स लगा दी गई हैं ताकि रात में पर्याप्त रोशनी रहे, आप चल करके इस पर जा सकते हैं। दोनों तरफ रेलिंग्स लग गई हैं, ये सारी चीज़ें हो गई। बस थोड़ा सा कार्य यहाँ पर देखिए ये बाकी रह गया है। ये पाँच परसेंट से भी कम कार्य हम मानेंगे इसको, बहुत थोड़े थोड़े कार्य रह गए हैं और बहुत जल्द ये पूरे हो जाएंगे। ये नीचे अब हम आ गए हैं प्लेटफॉर्म नंबर चार पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो प्लेटफॉर्म है ये पूरा अब कंप्लीट हो गया है। फ्लोरिंग का काम, ये रेक खड़ा है, इसको शायद मथुरा चलाने की बात हो रही है, अभी कयास लगाए जा रहे हैं। वैसे जैसे भी नोटिफिकेशन आएगा उसकी अपडेट हम आपको बिल्कुल देंगे। ये पैदल पुल और रैंप जो आ रहा है उसके नीचे का एरिया जो भी है वो कच्चा है, देखिए इस पर भी फ्लोरिंग सीमेंटेड होगी अभी बाद में। ये थोड़ा सा छूट गया है इधर का बाहर की तरफ, और यहाँ से आप उतर के जब नीचे आते हैं तो सामने अभी ये थोड़ा सा अनइवन है सरफेस, इसको ठीक किया जाएगा। ये कार्य थोड़ा सा अभी बाकी है। बाकी आप देख सकते हैं सामने शेल्टर वर्क यहाँ पर पूरा हो गया है, शेल्टर लगा लिया गया है, नीचे बैठने की पर्याप्त व्यवस्था हो गई है। बेंचेस देखिए वो रख दी गई हैं यहाँ पर। अभी पेयजल व्यवस्था जो है उसको टंकी से जोड़ा जाना बाकी है। यहाँ पर देखिए लाल रंग में ये बेंचेस आपको दिख रही हैं। PilibhitJunction का चार नंबर का प्लेटफॉर्म है, पीछे पेयजल व्यवस्था यहाँ पर, इसको भी टंकी से लिंक किया जाएगा। ये कार्य अभी थोड़ा सा बचा है और गर्मियों से पहले मुझे उम्मीद है ये कार्य पूरे हो जाएंगे यहाँ पर। तो बैठने की यहाँ पर जगह हो गई है, शेल्टर हो गया है जिससे आप धूप से बच सकें। ऊपर फैंस देखिए, पंखे जो हैं, लाइट्स वगैरह फैंस वो लग गए हैं ताकि जो यात्री यहाँ पर आकर बैठें उनको, ये देखिए पंखे लगे हुए हैं, गर्मी में ठंडी हवा मिल सके पंखे की, तो फैंस लग गए हैं, लाइट्स लग गई हैं। शेल्टर पे ऊपर देखिए कंप्लीट हो गया है, छत पड़ चुकी है और पूरा एक PilibhitJunction का आप Overall View देखिए। साफ़ सफाई काफ़ी है वैसे।
और अब पर्याप्त प्लेटफॉर्म्स हो गए हैं जो पैसेंजर TRAINS बढ़ेंगी, क्योंकि शहबाज नगर होके जब आगे शाहजहाँपुर का लिंक हो जाएगा तो रेलगाड़ियों की जो संख्या है बढ़ेगी। फिर कल को मैलानी का रूट शुरू हो जाएगा तो बरेली सिटी की दिशा से जो TRAINS बढ़ेंगी, कुछ PilibhitJunction से शुरू होंगी, कुछ टनकपुर से आएंगी, तो लोड बढ़ेगा। तो लोड के हिसाब से अब यहाँ पर पर्याप्त प्लेटफॉर्म्स हो गए हैं। दोनों ही दिशाओं से, जिस भी दिशा से ट्रेन एंटर करेगी PilibhitJunction में, तो जो TRAINS आएंगी उनको खड़ी करने के लिए यहाँ पर पर्याप्त प्लेटफॉर्म्स हो गए हैं। और सामने भी इधर पब्लिक यूटिलिटीज़ यानी कि टॉयलेट्स, यूरिनल्स वगैरह यहाँ पर निर्माण हो रहा है। जो ये कंस्ट्रक्शन आप देख रहे हैं सामने की दिशा में। और थोड़ा सा कार्य बीच में कोरोना काल में, क्योंकि हर तरफ कार्य रुक गया था, इस वजह से ये सब वर्क थोड़े से डिले हो गए, पेंडिंग हो गए। नहीं तो अभी तक PilibhitJunction पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका होता काफ़ी टाइम पहले ही। रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों के साथ थोड़ा विलंब हो गया, लेकिन अब चीज़ें यहाँ पर मुकम्मल हो गई हैं, लगभग पूरी हो गई हैं। तो एक Overall View हम आपको पूरा PilibhitJunction का हमने दिखा दिया। क्या कुछ कार्य थोड़े छोटे मोटे बाकी हैं वो दिखा दिया। सामने टनकपुर की दिशा हो जाएगी, शहबाज नगर और मैलानी साइड की दिशा हो जाएगी इधर जो ट्रैक आगे जा रहा है फिर। तो यहाँ पर हमने आपको Overall View एक PilibhitJunction का दिखाने की कोशिश की और जो छोटे मोटे कार्य बाकी थे उनकी एक झलक आपको दिखा दी। यहाँ पर बाकी सारा काम कंप्लीट है जंक्शन पर और बहुत जल्द मेला शुरू होगा और शहबाज नगर की दिशा में भी उम्मीद की जा रही है कि रेलगाड़ियों का संचालन बढ़ेगा। और जो टीएसएस बन रहा है यहाँ पर ट्रैक्शन सब स्टेशन, वो भी कार्य बहुत तेज़ी से है। उम्मीद है उसको भी अगले दो से तीन महीने में काफ़ी उसमें भी प्रोग्रेस दिखाई पड़ेगी। उसका अपडेट हम आपको भविष्य में जो भी होगा देंगे। तो ये एक छोटा सा अपडेट था, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा।